स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स जैसा कि आपको पता है एच पी टेट के लिए हमारी CHEMISTRY की सीरीज़ जो है वो स्टार्ट हो चुकी है कब से। तो CHEMISTRY की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज के टॉप एमसीक्यूज़ हम डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमारे सारे क्वेश्चंस जो होते हैं वो प्रीवियस ईयर बेस्ड question होते हैं और NCERT सिलेबस के अकॉर्डिंग होते हैं। तो हम डायरेक्ट फर्स्ट question पे आते हैं कि फर्स्ट question क्या बोल रहा है आपको स्क्रीन पे। फर्स्ट question फर्स्ट question में है the negative charge particles is called. Okay, जो हमारे आयंस होते हैं ना, उनमें जो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स होते हैं वो क्या शो करते हैं, क्या होगा इसका आंसर? आपको तीन सेकेंड दिए जाते हैं स्टूडेंट्स इसका आंसर लिखने के लिए। ओके, आप कमेंट कर सकते हैं। तो ऑप्शन ए क्या बोल रहा है, एनायंस, ऑप्शन बी है कैटायंस, ऑप्शन सी है रेडिकल्स और ऑप्शन डी है एटम। ओके स्टूडेंट्स, तो आप मेरे को बताइए कौन सा होगा इसका करेक्ट ऑप्शन। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। आप हमेशा याद रखना कि नेगेटिव जो चार्ज आयंस होते हैं, नेगेटिव में एनायंस में हमेशा नेगेटिव चार्ज होता है और पॉजिटिव किस में होता है, कैटायंस में। ओके, जो हमारे आयंस होते हैं उनमें सिर्फ दो अपोजिट चार्जेस होते हैं, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। तो जो नेगेटिव वाला होगा वो एनायंस होगा और जो पॉजिटिव वाला होगा वो कैटायंस होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, option A. Students, H P TET non medical और मेडिकल के लिए जैसा कि आपको पता है कि हमारे यहाँ फुल क्रैश कोर्स जो है वो आपको प्रोवाइड किया जाता है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको video lectures, notes, notes, previous year papers and test series, MCQ सब कुछ जो है वो प्रोवाइड करवाया जाएगा। उसके लिए आप हमें Whatsapp कर सकते हैं इस नंबर पर जो आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। तो स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट question है which is not a unit of pressure. Okay students, तो आप इसका आंसर बताइए, आपको तीन सेकंड दिए जाते हैं। ऑप्शन ए क्या बोल रहा है, बार, ऑप्शन बी है newton per metre square, option C kilogram per metre square या फिर ऑप्शन डी टॉर। तो आपने बताना है कि कौन सा जो है वो किसका यूनिट नहीं है, प्रेशर का। तो आपने हमेशा याद रखना है कि ये जो बार है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है या फिर टॉर है, ये सारे किसके यूनिट्स हैं, हमारे प्रेशर के हैं। बट ये जो हमारा कौन सा option C kilogram per metre square जो है वो हमारा प्रेशर का यूनिट नहीं होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हुआ, option C. Okay, next question है आपके लिए स्क्रीन पे। नेक्स्ट question क्या बोल रहा है कि the magnetic quantum number specifies. Okay, कि जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होता है वो क्या बताता है हमें। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि क्वांटम नंबर कितने टाइप्स के होते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वांटम नंबर जो होते हैं वो फोर टाइप्स के होते हैं। ओके, फर्स्ट कौन सा है हमारा principal quantum number. Okay, first कौन सा आया, principal quantum number, principal. Second है azimuthal. Okay students, azimuthal quantum number.
नेक्स्ट है हमारा magnetic quantum number, magnetic quantum number और लास्ट क्या है? Spin quantum number. Okay students, spin quantum number. चार तरह के हमारे क्वांटम नंबर हैं। तो फर्स्ट है हमारा कौन सा? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या करता है, जो क्या शो करता है हमें? मेन एनर्जी लेवल और शेल को हमें डिनोट करता है। वो कौन सा होता है? Principal quantum number. और जो हमारे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के अंदर वो वैल्यूज आती है, के हो गया, एल, एम, एन, ये सारी जो होती हैं ये कौन सी चीज़ को शो करती है? साइज को शो करती है हमारी। तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या करता है? जो ऑर्बिटल होते हैं उसके साइज को शो करता है। तो के की वैल्यू क्या आएगी इसमें? एन की वैल्यू क्या होती है के में? वन, एल में होगी टू, एम में थ्री और एन में फोर, ऐसे डिनोट करते हैं इसको। नेक्स्ट कौन सा मैंने आपको बताया? Azimuthal quantum number. Okay students, तो एजीमुथल क्वांटम नंबर को हम एल से डिनोट करते हैं, एल से। ओके, तो ये सेकंड नंबर पे है हमारा एजीमुथल क्वांटम नंबर। तो इसमें क्या, ये क्या शो करेगा? सब शेल। ओके, इसमें सब शेल शो करता है ये, और सब लेवल, सब शेल और सब लेवल को शो करता है। और ये जो हमारा एजीमुथल क्वांटम नंबर है इसको हम एंगुलर मोमेंटम भी बोलते हैं इलेक्ट्रॉन्स का। Okay, angular momentum of electrons, angular momentum of electrons कौन सा है हमारा? एजीमुथल क्वांटम नंबर। और जो हमारा एजीमुथल क्वांटम नंबर है ये शेप को शो करता है, शेप ऑफ ऑर्बिटल, कौन सा? Azimuthal quantum number. Okay students, तो इसमें क्या होता है, एल की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं हम? एल की वैल्यू आती है एन माइनस वन। ओके, जो एन की वैल्यू होगी उसमें से हम एक माइनस कर देंगे तो हमारी एल की वैल्यू निकल जाएगी। ये इंपॉर्टेंट है बेटा, इसमें से हमारे फॉर्मूले भी आते हैं, इस, इसके बेसिस पे पेपर में जो है वो question पूछे जाते हैं, तो आप इनको जो है वो नोट डाउन कर ले अपनी कॉपीज पे। ओके स्टूडेंट्स, तो इसमें क्या है, एस, अब देखो एस क्या है इसमें, जैसे एस, पी, डी और एफ। ओके, ये हमारे ब्लॉक्स होते हैं। तो इसमें क्या है, जो हमारा एस है इसमें क्या होगी फिर एल की वैल्यू, मैंने क्या बताया आपको, एन माइनस वन होती है। ओके, तो एस में जो है वो एन की वैल्यू वन होती है, तो एस क्या वैल्यू आएगी इसमें, एस में एल की वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो। ओके, पी की वैल्यू आएगी वन और डी की टू और थ्री की एफ। ये सारी एल की वैल्यूज जो हैं एस पी डी में ये होती हैं। ओके, एन की वैल्यू आएगी, जैसे एन की वैल्यू एस में क्या होगी वन, ऐसे ऐसे चलेगा ये, और एल की वैल्यू जो होती है वो एक कम होती है। नेक्स्ट है हमारा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर में क्या शो होता है, ओरिएंटेशन बताता है ये। ओके, कौन सा? जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर होगा वो ओरिएंटेशन बताता है। और जो फोर्थ है हमारा वो है स्पिन क्वांटम नंबर, तो स्पिन बताता है, that means कि ये जो है इलेक्ट्रॉन्स कैसे होते हैं, किस स्पिन में वो बताता है हमें कौन सा स्पिन क्वांटम नंबर। तो जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसमें कितने एक्सिस होते हैं, एक्स एक्सिस, उसमें क्या होते हैं, क्लॉक वाइज होते हैं एक्सिस। एक, एक तो क्लॉक वाइज आएगा, जो इलेक्ट्रॉन्स फिल होते हैं वो एक तो क्लॉक वाइज में और एंटी क्लॉक वाइज में, एंटी क्लॉक वाइज में। ओके, इलेक्ट्रॉन्स इस फॉर्म में फिल होते हैं उसमें स्पिन क्वांटम नंबर में, और ये न्यूक्लियर स्टेबिलिटी को शो करता है। तो स्टूडेंट्स इसका करेक्ट आंसर आपको पता चल गया होगा, आप कमेंट कर सकते हैं इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट ऑप्शन है। ओके स्टूडेंट्स, तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हुआ, ऑप्शन सी, ओरिएंटेशन और ऑफ ऑर्बिटल्स। कौन सा शो करता है हमारा, जो हमारा मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो क्या शो करता है हमारी, ये जो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है ये क्या शो करेगा, ओरिएंटेशन को शो करता है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट question है आपके लिए, इसमें से बोला है which of the following is least number of electrons in its M shell. Okay students, अब इसमें आपने बताना है कि एम शेल में कौन कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क-, सबसे कम किसके हैं। ओके, तो स्टूडेंट्स सबसे कम देखेंगे हम, तो हमने पहले देखना है एम, एम की वैल्यू क्या होती है। ओके, एम एन की वैल्यू क्या होती है एम में। ओके, एम शेल में हमारी एन की वैल्यू कितनी होती है वो देखेंगे हम सबसे पहले। ओके, एन की वैल्यू कितनी होती है, थ्री होती है। कैसे, के की वैल्यू होती है वन, के में एन की वैल्यू फाइंड आउट करनी हो हमने तो कितनी होती है वन, और अगर एल में करनी है तो एन की वैल्यू कितनी होगी टू, ऐसे करके होता है। ओके, तो एम में हमारी एन की वैल्यू कितनी होगी थ्री। ओके स्टूडेंट्स, तो हमने सबसे पहले देखना है कि सबसे कम इलेक्ट्रॉन्स किसके होते हैं जो एम, एम शेल में होंगे। ओके, तो सबसे पहले हमें क्या आनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। तो स्टूडेंट्स हम इसमें क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है सबसे पहले वो निकालेंगे हम। ओके, तो एम शेल में क्या होती है, एन की वैल्यू थ्री होती है। ओके, ऐसे लिख लेंगे हम, एन की वैल्यू कितनी होती है, थ्री होती है एम शेल में। ओके, तो सबसे पहले हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आनी चाहिए। ओके, तो जो हमारा पोटेशियम है उसकी क्या होगी, पहले हम ऐसे उसकी जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो लिखेंगे। हमने सबसे कम लीस्ट नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बताने कि किस में होंगे। तो पोटेशियम में क्या होगा, पहले one S, two S, two P, three S, three P और फोर एस लिख लेंगे, यहाँ तक फोर एस तक लिखेंगे। अब हम इसमें फिल करेंगे इलेक्ट्रॉन्स, कैसे फिल करते हैं, एस में कितने आते हैं टू, तो एस में हम टू टू लिख देंगे, और पी में कितने आते हैं सिक्स, यहाँ भी टू और यहाँ सिक्स। अब हमें पोटेशियम का एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए कितना होता है, तो पोटेशियम का एटॉमिक नंबर होता है नाइनटीन। ओके, तो यहाँ कितना आएगा, ये पूरे टोटल हो गए एटीन और वन आ गया हमारा फोर एस वन। ये हमारी क्या आई इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किसकी, पोटेशियम की। अब हमने इसमें देखना है कि एम शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं तो एम शेल देखेंगे तो जिन एम में एन की वैल्यू कितनी थी? थ्री ओके तो जिनके साथ थ्री थ्री लगा हुआ है, हम उनको क्या करेंगे? ऐड करेंगे, उन इलेक्ट्रॉन्स को हम ऐड करेंगे। तो स्टूडेंट्स आप देखो थ्री एस में देखो एस में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? टू टू प्लस पी में देखो थ्री पी में कितने हैं? सिक्स तो कितने इलेक्ट्रॉन्स हुए? एट इलेक्ट्रॉन्स ओके स्टूडेंट्स तो इसमें आए हमारे पोटेशियम में कितने हैं? एट इलेक्ट्रॉन्स नेक्स्ट देखते हैं हम बी ऑप्शन जो मैग्नीज है। ओके स्टूडेंट्स तो मैग्नीज में देखो मैग्नीज की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? One s two s two p three s three p four s और थ्री डी ओके स्टूडेंट्स ये होती है। तो हम इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे। Two two six two six two और कितने बच गए? फाइव मैग्नीज का एटॉमिक नंबर कितना होता है हमें वो पता होना चाहिए, वो कितना होता है? ट्वेंटी फाइव होता है। ओके तो इसमें से हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं जो कि थ्री थ्री हमारा जो एन की वैल्यू है वो थ्री होती है, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? तो थ्री के साथ देखें कितने थ्री एस में कितने हैं? टू थ्री पी में सिक्स और थ्री डी में कितने हैं? फाइव तो टोटल कितना हुआ? थर्टीन इलेक्ट्रॉन्स ओके तो हमने कौन से बताने लीस्ट बताने मतलब सबसे कम किसमें होंगे? नेक्स्ट देखो निकल के निकल में one s two one s two s two p three s three p four s और थ्री डी ये हैं ओके तो निकल का एटॉमिक नंबर कितना होता है हमारा? कितना होता है निकल का? ट्वेंटी एट ओके तो इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे two two six two six और फोर एस में आएँगे टू और इसमें three d five three d six आएँगे ओके थ्री डी सिक्स आएँगे हमारे निकल में तो हो गए हमारे कितने? ट्वेंटी एट अब इलेक्ट्रॉन्स देखेंगे हम ओके तो थ्री में देखो कौन से थ्री एस टू में यहाँ से टू उठा लिए टू पी में सिक्स और डी में कितने हैं? Six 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 twelve plus two fourteen okay तो इसके आए फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स अब हम स्कैंडियम का भी ऐसे ही करेंगे। तो स्कैंडियम का इलेक्ट्रो एटॉमिक नंबर होता है twenty one okay one s two s two p three s three p four s या थ्री डी ओके तो हम इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे two two six two six two और थ्री डी में आएँगे वन ओके ऐसे होगा हमारा। तो इसमें भी आप देखो कि इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं। इलेक्ट्रॉन्स हमने देखे थ्री वाले। तो थ्री में यहाँ टू है, यहाँ सिक्स है और लास्ट में थ्री डी में कितने हैं? वन। तो टोटल करेंगे कितने आएगा? नाइन। तो अब आप देखो इनमें से कि कौन सा जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा जिसके कम, सबसे कम इलेक्ट्रॉन्स किसके हैं एम शेल में। आप जो है इसका आंसर कमेंट करके बताइए।
ओके स्टूडेंट्स, तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है हमारा? ऑप्शन ए ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। जो हमारा पोटाशियम है उसमें सबसे कम इलेक्ट्रॉन्स है एम शेल में। ओके, ऐसे करेंगे इन क्वेश्चंस को। नेक्स्ट question है आपके लिए। अब आप इसमें बताओगे कि आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहाँ गया, आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज बतानी है आपने। ये question बहुत इंपॉर्टेंट है। लास्ट जो एग्जाम हुआ था टेट का, उसमें ये ऐसा question जो है वो आया हुआ था। ओके स्टूडेंट्स, इसको तो करेंगे अच्छे से। तो ऑप्शन ए में क्या है, आइसो मीन्स क्या होता है पहले, iso electronic species, that means iso means same, electronic species means same electrons किसके हैं। ओके, तो सबसे पहले हमें एटॉमिक नंबर्स तो दिए हुए हैं इन्होंने, ये इजी आपके लिए करना। तो फ्लोरीन का कितना है 9, क्लोरीन का 17, जो हमारा सोडियम होता है उसका 11 होता है, और मैग्नीशियम का 12, एल्यूमिनियम का 13, पोटाशियम का 19, कैल्शियम का 20 और स्कैंडियम का 21। ओके, तो ऑप्शन ए देखते हैं हम। ऑप्शन ए में क्या है, पोटाशियम। तो पोटाशियम में आपको बताया हुआ कितना है इसका एटॉमिक नंबर 19 है। ओके, तो 19 है ना, तो यहाँ प्लस का साइन लगा हुआ है, that means क्या हुआ है, माइनस वन। ओके, तो कितना हुआ ये 18 हो गया। नेक्स्ट हमारा कैल्शियम 2 पॉजिटिव है। ओके, तो कैल्शियम का कितना है आपको दिया हुआ 20 है ना, 2 पॉजिटिव मीन्स 2 नेगेटिव। ओके, 18 आ गया। स्कैंडियम का कितना है 21, 21 में से हम 3 माइनस करेंगे, कितना आएगा 18। ओके, और ऑप्शन जो हमारा लास्ट में क्या है, क्लोरीन है, that means C L negative है, तो सी एल का कितना है आपका 17। अब नेगेटिव है तो मैंने आपको क्या बताया कि नेगेटिव में क्या होता है, अगर नेगेटिव हो तो हम क्या करते हैं, प्लस करते हैं उनको। तो 17 प्लस 1 कितना आएगा 18। तो आप देखो ऑप्शन ए में आपको करेक्ट ऑप्शन मिल रहा है कि ये कौन सी कलेक्शन है जिसमें, कौन सी कलेक्शन है जिसमें क्या है, सेम इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज है। ओके स्टूडेंट्स, तो इनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो कौन से हैं, सेम है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ही आपको फर्स्ट वाला ही इसका करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन ए जो है वो इसका करेक्ट ऑप्शन है। ओके, तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट ऑप्शन बी करके देखिए कि इसका क्या होगा। आप जो है इसको अपनी कॉपी पे कर सकते हैं नोट डाउन। ओके, प्रैक्टिस कीजिए स्टूडेंट्स, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपका बेस जो है वो क्लियर होगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट question है आपके लिए। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपको शो हो गया कि यही इसका करेक्ट ऑप्शन है। आप और ऑप्शंस को भी अपनी कॉपी पे कर सकते हैं, इनके जो एटॉमिक नंबर है उनके बेसिस पे। आप देखना कि इसमें से कोई भी जो है वो कोई भी ऐसा मतलब कलेक्शन नहीं होगी जिनका क्या होगा, सेम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी, सबकी देखना अलग अलग आएगी। ओके, तो आपने सिर्फ एक चीज़ नोट डाउन रखनी है कि जो हम पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं ना, जैसे के पॉजिटिव है तो आपने इसमें प्लस नहीं कर देना, इससे अपोजिट वाला लेते हैं, मतलब इससे उल्टा लेना होता है। That means जैसे के पॉजिटिव है तो 19 इसका एटॉमिक नंबर था और हमने यहाँ पे प्लस है ना तो हम इसको उल्टा कर देंगे, that means हम इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा 18। ओके, अगर जैसे इधर नेगेटिव होता, जैसे क्लोरीन नेगेटिव था तो हमने क्या किया था, प्लस किया, मतलब इससे जो ऊपर वाला साइन होता है इससे अपोजिट वाला साइन लेते हैं। ओके, नेक्स्ट question के लिए देखते हैं। इसमें आप बताओगे in the ground state an element has 13 electrons in its M shell. Okay, the element is, आपने इसमें से बताना है कि जो हमारा एम शेल में 13 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कौन से होंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स पहले तो आपको इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आनी चाहिए। कॉपर की ऑप्शन ए क्या है, copper, option B chromium, option C nickel या फिर ऑप्शन डी आयरन। इन सब की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स पहले करते हैं हम कॉपर की। ओके, तो कॉपर का एटॉमिक नंबर कितना होता है स्टूडेंट्स, वो आपको पता होना चाहिए पहले। तो कॉपर का कितना होता है, 29। ओके, कॉपर का होता है हमारा 29। ओके, तो हम क्या करेंगे, पहले हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। तो कॉपर का होगा, कैसे लिखेंगे हम, one S, two S, two P, three S, three P, four S और थ्री डी। ओके, ये होती है इलेक्ट्रॉनिक जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो हम लिखते हैं। अब हम इसमें इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे। तो आपको मैंने बताया कि कॉपर में कितना होता है, 29 होता है कॉपर का। तो हम इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे तो एस में 2 आते हैं, पी में 6 आते हैं, 2 6, अब काउंट करो कितने हो गए। ओके, कितने हो गए, 10 हो गए, 10 और 18, 18 हो गए ना इलेक्ट्रॉन्स, 18 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। That means ये आर्गन का बन गया हमारा। ओके, 18 तो हो गए। अब हमने कितने ऐड करने हैं, 11 ऐड करने हैं। तो इसमें पहले थ्री डी में ऐड करेंगे, 10 आ जाएंगे थ्री डी में। ओके, और फोर एस में 1। इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसे होती है। ओके, तो इन्होंने बोला है कि 13 इलेक्ट्रॉन्स देखने हैं हमने एम शेल में किसके होंगे 13 इलेक्ट्रॉन्स। तो जैसे हमने पीछे किया वैसे करेंगे। अब हम इन जो 3 वाले हैं, जैसे थ्री एस हो गया, थ्री पी हो गया, थ्री डी हो गया, इनके इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करेंगे। देखना कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, कितने आए थ्री डी, कितने आए थ्री एस के, हम्म, थ्री डी के 10 है ना, 10 हो गए, ten plus six, sixteen plus two, eighteen. Okay, तो ये तो 18 इलेक्ट्रॉन्स आ गए। ओके स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट हम देखेंगे नेक्स्ट करेंगे हम क्रोमियम। क्रोमियम में कितने आएंगे? क्रोमियम का करेंगे, चलो क्रोमियम का करके देखते हैं। क्रोमियम का आएगा one S, two S, two P, three S, three P, four S और थ्री डी। अब क्रोमियम का हमें एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। क्रोमियम का एटॉमिक नंबर होता है ट्वेंटी फोर। तो हम इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे। Okay, two two six two six. अब क्रोमियम की जो होती है वो कितनी आएगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन? वो आएगा थ्री डी फाइव और फोर एस वन ऐसे। अब हम इसमें इलेक्ट्रॉन्स देखेंगे। ओके, तो थ्री एस में देखो, इसमें थ्री थ्री में देखेंगे तो सिक्स प्लस टू कितने हो गए? Eight, eight plus five thirteen. तो आगे हमारे थर्टीन इलेक्ट्रॉन्स किसमें है? क्रोमियम में। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ? ऑप्शन बी इसका करेक्ट ऑप्शन है। ओके स्टूडेंट्स, तो ऐसे करेंगे हम इन क्वेश्चंस को। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? Option B. Okay, next question है आपके लिए, इसमें से आपने बताना है the subshell with n equals to six and L is equals to two can accommodate a maximum of electrons. Okay, आपने इसमें बताना है कि n की वैल्यू कितनी है सिक्स और L की वैल्यू है टू। ओके, तो अब आपने द-, पहले L की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं, L की वैल्यू निकालते हैं हम कैसे, L की वैल्यू टू है ना। ओके, तो देखना L की वैल्यू टू किसमें होती है, L की वैल्यू S में, तो L की वैल्यू कितनी होती है, S में होती है जीरो, P में होती है वन और D में कितनी होती है, D में होती है हमारी L की वैल्यू टू। ओके, तो अब D में आई हमारी L की वैल्यू टू। ओके, तो अब आप मेरे को बताओ कि जो हमारा D होता है ना सबशेल, उसमें कितने इलेक्ट्रॉन्स फिल होते हैं, मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स फिल होते हैं D में, तो वो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या आ जाएगा, ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट ऑप्शन होगा कि D में कितने इलेक्ट्रॉन्स फिल होते हैं, टेन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन ऐसे होगा। ओके स्टूडेंट्स, तो ऐसे होंगे ये क्वेश्चंस। तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा आ गया, ऑप्शन सी। ओके, नेक्स्ट है आपके लिए, अब इसमें बोला है, क्या बोल रहा है question, a measured temperature on Fahrenheit scale is this. Okay, two hundred degree Fahrenheit scale दिया है हमें। ओके, एक फारेनहाइट स्केल है जिसका टेम्परेचर कितना है, two hundred degree Fahrenheit. What will be this reading on Celsius scale. Okay, तो अब हमने सेल्सियस स्केल में निकालना है, तो इसका ये question जो है हम फार्मूले की हेल्प से करेंगे। तो फार्मूला क्या होता है? F is equals to Fahrenheit का फार्मूला होता है nine upon five degree Celsius plus thirty two. इस फार्मूले की हेल्प से करेंगे। अब हमें क्या दिया हुआ है, हमें क्या बोला है कि डिग्री सेल्सियस निकालना है। ओके, ये चीज़ निकालनी है हमें और ये दी हुई है, तो हम वैल्यूज पुट कर देंगे डायरेक्ट। ओके स्टूडेंट्स, कैसे करेंगे? जैसे डिग्री फ़ारेनहाइट दिया हुआ है हमें 200 और nine upon five degree Celsius कितना है वो हमने निकालना है। Okay, degree Celsius plus thirty two. Okay, तो अब हमने क्या किया, 32 हम परली साइड ले गए, अपोजिट साइड ले गए। ओके, तो कितना आया, इस साइड लेके गए तो 168 which is equals to nine upon five degree Celsius, ये चीज़ आ गई। अब डिग्री सेल्सियस को अपोजिट साइड ले जाओ, कैसे करेंगे, डिग्री सेल्सियस को ऐसे लेंगे ना हम, which is equals to 168, ये उल्टा हो जाएगा। ओके, नाइन अपॉन फाइव था, ये क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन नाइन। ओके, तो अब ये इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा हमारा, 93.3 डिग्री सेल्सियस। ओके स्टूडेंट्स, ये क्वेश्चंस ऐसे होंगे। ओके, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट ऑप्शन है। स्टूडेंट्स, ये जो फार्मूला है ना फ़ारेनहाइट वाला, ये Fahrenheit is equals to nine upon five degree Celsius plus thirty two, इसको नोट डाउन कर लें आप, ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके स्टूडेंट्स, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हुआ, ऑप्शन सी। तो स्टूडेंट्स आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.